नमस्कार, पत्रिका के ऑडियो बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं नेहा। देश में कोरोना संक्रमित व्यक्तियों की संख्या छब्बीस हजार चार सौ छियासी पर है, जबकि अब तक 824 लोगों की मौत हो चुकी है। 5,804 संक्रमित ठीक होकर घर जा चुके हैं। बीते 24 घंटे में 741 लोग ठीक हुए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में कोरोना के 1990 नए मामले सामने आए हैं और उनचास लोगों की मौत हुई है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में संक्रमण का आंकड़ा 2030 के ऊपर पहुंच गया है। मौत का आंकड़ा भी 100 के पार पहुंच गया है। दो सौ इक्यासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। इंदौर में इक्यानवे नए मरीज मिलने से मरीजों की संख्या बढ़कर एक हजार एक सौ छिहत्तर हो गई है। भोपाल में तीन सौ बयासी, उज्जैन में एक सौ सात, जबलपुर में अब तक उनसठ संक्रमित मरीज मिल चुके हैं। भोपाल से खबर है कि आदेश स्पष्ट नहीं होने के कारण कोई दुकान नहीं खुली। पूरा ही भोपाल रेड जोन में है और एक सौ छियासठ स्थान कंटेनमेंट है, इसलिए किन क्षेत्रों की दुकानें खुलेगी राज्य सरकार की तरफ से अब तक कोई निर्णय स्पष्ट नहीं हो पाया है। अन्य प्रदेशों में फंसे मध्य प्रदेश के मजदूरों को लाने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने इन्हीं मजदूरों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात करेंगे। इधर मध्य प्रदेश के शहडोल संभाग के जिले में बारिश और ओलावृष्टि से फसलों को नुकसान पहुंचा है। वहीं मौसम विभाग ने आने वाले 24 घंटों में मध्य प्रदेश के करीब 20 जिलों में बारिश होने की संभावना जताई है। प्रदेश के सबसे अधिक तापमान उमरिया में इकतालीस डिग्री दर्ज किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में कहा कि आज पूरा देश एक साथ चल रहा है। ताली थाली ने देश को प्रेरित किया है। ऐसा लग रहा है कि महायज्ञ चल रहा है। हमारे किसान खेत में मेहनत कर रहे हैं। कोई भूखा नहीं रहना चाहिए। कोई मास्क बना रहा है तो कोई क्वारंटाइन में रहते हुए भी स्कूल की पुताई कर रहा है, कोई पेंशन माफ कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि बहुत ही आदर के साथ मैं 130 करोड़ देशवासियों की इस भावना को नमन करता हूँ। पत्रिका की अपील है कि आप भी अपने परिवार के साथ घरों में रहें और स्वस्थ रहें।